हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि Arts में अगर आपने graduation किया है तो उसके बाद आपको कौन से अच्छे करियर प्रोस्पेक्टस हो सकते हैं। क्या Arts में graduation करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन आपके लिए खुले रहते हैं, कहाँ कहाँ पर आप जा सकते हैं, कौन से कौन से फील्ड में आप करियर बना सकते हैं, इस सभी के बारे में दोस्तों हम बात करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको अलग-अलग फील्ड में काम कैसे चलता है, अलग-अलग फील्ड में अगर आपको जाना है तो कौन से तरीके के स्किल्स आपको रिक्वायर्ड होंगे, या मैं कहूँ कि सैलरीज कितनी मिलेंगी, इंटरव्यू के दौरान कैसे सवाल पूछे जाएंगे, ये सारे सवाल अगर आपके दिमाग में है तो मेरे चैनल के ऊपर ज़रूर जाइएगा। मैंने काफ़ी सारे फील्ड्स को कवर किया हुआ है, काफ़ी सारे फील्ड्स के बारे में वीडियो बना करके रखे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, हमेशा अ, मतलब खैर आजकल के ज़माने में ज़्यादा ये थॉट नहीं होता है, लेकिन पहले बहुत ये थॉट हुआ करता था कि भाई बच्चे ने Arts किया हुआ है तो अब इसका आगे क्या ही होगा, ज़्यादा से ज़्यादा ये प्रोफेसर बन जाएगा, इससे आगे ये कर ही क्या सकता है। लेकिन नहीं दोस्तों, आज के ज़माने में ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप Arts करके भी आपका अच्छा खासा करियर बना सकते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपके लाइकिंग में बना सकते हैं। अगर आपको एग्जाम्पल देना चाहूँ तो मैं खुद Arts ग्रेजुएट हूँ और अच्छा खासा जॉब कर लेता हूँ। तो दोस्तों यही बात है, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से कौन से फील्ड जो है वो आपके लिए ओपन यहाँ पर हैं। तो सबसे पहली बात जो सबसे ट्रेडिशनल है, जैसा मैंने पहले कहा कि आप यहाँ पर एमए कर सकते हैं, बीएड कर सकते हैं, एमएड कर सकते हैं। तो एमए करेंगे तो खैर आपको जिस सब्जेक्ट में लाइकिंग है उसके अंदर आप ज़्यादा मास्टर्स करेंगे और फिर आप उससे रिलेटेड जॉब करेंगे। अगर आप बीएड या एमएड करते हैं तो फिर आपको जो है वो एज अ टीचर या एज अ प्रोफेसर की नौकरी आसानी से मिल सकती है। और तो और आप बीएड या एमएड ऐसे सब्जेक्ट में कर सकते हैं जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो वो जॉब करने में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगेगा। तो ये तो हो गया एक साइड। दूसरी साइड अब इसमें ये आ जाती है कि आप चाहें तो आप फाइन Arts में भी जा सकते हैं। तो फाइन Arts में कौन से कौन से आते हैं कि यहाँ पर आप, हम कहें कि फैशन डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, या एक्चुअल जो फाइन Arts होते हैं पेंटिंग वगैरह, ऐसे में कुछ और सीख सकते हैं, जैसे कि आगे चलकर आप फाइन Arts सिखा भी सकते हैं। और बाकी भी फाइन Arts के अंदर काफ़ी बड़ी लिस्ट आती है, अलग-अलग तरीके के क्राफ्ट्स वो आपको सिखाते हैं और इसके लिए अलग-अलग तरीके के कॉलेजेस भी स्पेशलाइज वहाँ पर बनाए गए हैं जिसके अंदर आप जाते हैं और बाकायदा आपको पोस्ट graduation वो कोर्स कंप्लीट करना होता है और आप उसके अंदर की एक डिग्री भी पा लेते हैं और आगे चलकर उससे अपना करियर भी बना सकते हैं।
इसके बाद आते हैं अप्लाइड Arts की ओर। तो अप्लाइड Arts मतलब क्या है कि फोटोग्राफी या एक्टिंग, डांसिंग या इसी तरीके की कोई और एक्टिविटी, तो ये अप्लाइड Arts में आता है जो कि आपको असल ज़िंदगी में आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी वजह से ही उसको अप्लाइड आर्ट कहा जाता है। तो इसके अंदर काफ़ी सारे Arts आते हैं, उसकी जो डिटेल लिस्ट है वो आप अलग-अलग India के अंदर के जो आर्ट कॉलेजेस हैं उनके अंदर जा कर के देख सकते हैं। तो आपको दिखने को मिल जाएगा कि कौन से कौन से कोर्सेस ऑफर किए जाते हैं India के अंदर। इसके अलावा दोस्तों आप आर्कियोलॉजी में भी जा सकते हैं। तो आर्कियोलॉजी में भी काफ़ी ज़्यादा स्कोप है क्योंकि इस फील्ड का बहुत ज़्यादा लोग सोचते नहीं हैं। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको म्यूज़ियम्स में वगैरह काम करना पड़ सकता है, या तो आप एक्चुअल साइट में जाकर के आर्कियोलॉजिकल रिसर्च वगैरह भी कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर का जो करियर पाथ है वो थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि ऑब्वियसली ये करियर ऑप्शन जो है, ये ये फील्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा अलग है। तो इसके अंदर लोग कम है, लेकिन जितने हैं उनको थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन एक बार अगर वो उसमें एस्टैब्लिश हो गए तो इंडस्ट्री छोटी होने के कारण यहाँ पर कंपटीशन आपको ज़्यादा नहीं मिलता है और आप उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आगे एक्सेल कर सकते हैं। बाद में आते हैं फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स जो कि सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाते हैं Arts के बाद कि भाई हम यूपीएससी की एग्ज़ाम देंगे या जो भी कोई स्टेट बोर्ड की सिविल सर्विसेज की एग्ज़ाम है वो हम एग्ज़ाम्स देंगे और आगे चलकर फिर आपको सरकारी नौकरी जो है वो इसमें मिल सकती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक कॉमन सब्जेक्ट है। Arts करने के बाद काफ़ी सारे लोग इसको परस्यू करते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो आप यहाँ पर लॉ के लिए भी जा सकते हैं, बी ए एल एल बी भी आप कर सकते हैं बाद में जा कर के, और लॉयर का पूरा एक जॉब जो है वो आप कर सकते हैं, प्रैक्टिशनर आप बन सकते हैं, एक्चुअली कोर्ट में केसेस भी लड़ सकते हैं। इसके आगे चलकर मैं आपको बताऊं तो इंडिविजुअली अगर आपको किसी आर्ट में इंटरेस्ट है तो भी आप ये कर सकते हैं। मान लीजिए आपको थिएटर में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है, एक्टिंग में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो इसके लिए भी अलग-अलग हमारे देश के अंदर इंस्टीट्यूट्स बने हुए हैं। यहाँ पर पुणे के अंदर दो इंस्टीट्यूट्स हैं, दिल्ली के अंदर इंस्टीट्यूट है, मुंबई के अंदर इंस्टीट्यूट्स हैं, कलकत्ता में इंस्टीट्यूट्स हैं, जहाँ पर बाकायदा आपको ड्रामा की शिक्षा मिलती है। आप वहाँ पर सीख सकते हैं ड्रामा, जैसे कि एनएसडी हो गया, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, यहाँ पर पुणे में एफटीआईआई है, फिल्म इंस्टीट्यूट ऑफ India, या पुणे यूनिवर्सिटी की भी अलग से ब्रांच है, ललित कला केंद्र बोलते हैं उसको। इसके अलावा पुणे में ही अभिनव नाम का एक कॉलेज है जहाँ पर भी इससे रिलेटेड एक्टिविटीज़ चलती हैं। इसके अलावा मुंबई के अंदर भी यहाँ पर एक्टिंग स्कूल्स हैं, इसके अलावा कलकत्ता में है। तो आप जहाँ पर भी जाना चाहें वहाँ पर जा सकते हैं। इसके अलावा डांस में भी आप करियर बना सकते हैं। तो अगर आप किसी इंडियन क्लासिकल फॉर्म में जाना चाहते हैं तो भी इसके लिए अलग-अलग कोर्सेस India में ऑफर्ड हैं, उसके अंदर भी आप काफ़ी ज़्यादा एक्सेल कर सकते हैं। इसके बाद आता है काफ़ी ज़्यादा हम कहें कि कॉमन सा फील्ड, और वो ये है कि आप ग्रेजुएशन के बाद एमबीए कर सकते हैं और उसके बाद किसी भी कंपनी में आप लग सकते हैं एज ए एचआर के तौर पर। जिस भी फील्ड में आप एमबीए में स्पेशलाइजेशन करेंगे उसके हिसाब से आपको नौकरी मिल सकती है। फिर एमबीए इन फाइनेंस हो गया, एमबीए विथ एचआर हो गया, या और कोई भी फील्ड इसमें आ सकता है। तो जिस फील्ड में आप मेजर्स करेंगे एमबीए में, उस फील्ड में आप आगे चलकर जा सकते हैं। इसके अलावा और एक फील्ड है डाटा साइंटिस्ट। तो डाटा साइंटिस्ट के लिए भी आपका बैकग्राउंड उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। आप वहाँ पर किसी भी स्ट्रीम के ग्रेजुएट हों, आप डाटा साइंटिस्ट का प्रॉपर एजुकेशन ले सकते हैं और आगे चलकर एज ए डाटा साइंटिस्ट भी काम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको हेल्थ एंड न्यूट्रिशन में इंटरेस्ट है तो आप ग्रेजुएशन, आर्ट्स ग्रेजुएशन के बाद भी वहाँ पर जा सकते हैं और हेल्थ एंड न्यूट्रिशंस के कोर्स पूरे करके आप किसी भी बड़े से बड़े जिम में या आप खुद का भी एक क्लिनिक खोल सकते हैं जहाँ पर आप लोगों को उनके डाइट के बारे में बताएंगे, उनके डाइट प्लान्स बता सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक अलग से कोर्स करना पड़ेगा, लेकिन इसके लिए भी आपको ये कोई बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं होता है कि आप साइंस ग्रेजुएट चाहिए, कॉमर्स ग्रेजुएट चाहिए। आप अगर आर्ट्स ग्रेजुएट भी हैं तो भी इस फील्ड में जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप डिजिटल मार्केटिंग में भी जा सकते हैं। तो डिजिटल मार्केटिंग आज के ज़माने में काफ़ी बड़ी यहाँ पर इंडस्ट्री बन चुकी है, क्योंकि हर एक को अपना प्रोडक्ट जो है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर वहाँ पर प्रमोट करना है। तो इसके लिए डिजिटल मार्केटिंग के अलग से कोर्सेस होते हैं। आप आर्ट्स लेने के बाद वहाँ पर भी जा सकते हैं और अच्छा खासा उसमें कमा भी सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा डिमांड में चल रहा है। इसके अलावा ट्रैवल टूरिज्म भी आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि ट्रैवल टूरिज्म के लिए भी आपको जो है वो एजुकेशनल बैकग्राउंड किसी एक स्पेसिफिक स्ट्रीम की नहीं लगती है। किसी भी स्ट्रीम से आकर के आप ट्रैवल टूरिज्म का कोर्स कर सकते हैं और आगे चलकर इसमें भी आपका करियर बना सकते हैं। तो ये भी आपके लिए एक ऑप्शन ज़रूर बन सकता है। इसके अलावा दोस्तों आप फॉरेन लैंग्वेजेस में जा सकते हैं। तो जैसा मैंने पहले कहा कि अगर आप एमए करते हैं फॉरेन लैंग्वेज के अंदर, या अगर आपको फॉरेन लैंग्वेजेस दो चार आती है तो भी आपको बहुत बढ़िया स्कोप है। तो बेसिक आपके लिए करना क्या होगा कि सिर्फ वो लैंग्वेजेस आपको अच्छी तरीके से सीखनी होंगी, उसके अंदर आपको लिखना आना चाहिए, उसको समझना आना चाहिए, उसका ट्रांसलेशन आना चाहिए। तो ये सारे अगर आपके अंदर गुण हैं और आपको उसका सर्टिफिकेट प्राप्त है आपके पास कि भाई ये ये लैंग्वेज इन्होंने सीखी है, इस लैंग्वेज के ये सारे एग्ज़ाम जो है वो इन्होंने दे रखे हैं, तो आगे चलकर आप किसी भी मल्टीनेशनल कंपनी में जो है वो एज अ ट्रांसलेटर के तौर पर भी काम कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल कारोबार चलता है और इन लोगों को बहुत ज़्यादा पैमाने पर पैसा भी दिया जाता है और इन लोगों को पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल करने का मौका भी है, क्योंकि ये लोग एज अ ट्रांसलेटर के तौर पर भी जो है वो लोगों के साथ जाते हैं, बिजनेस डीलिंग्स के अंदर काम करते हैं कि अगर दूसरे किसी कंट्री का आदमी है जो कि इंग्लिश नहीं बोल पाता है, वो अपनी नेटिव लैंग्वेज में बात कर रहा है, लेकिन आप वो लैंग्वेज समझ सकते हैं, तो आप उसको अपनी नेटिव लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके आपके पार्टी को बता सकते हैं। तो ये जो ट्रांसलेशन का काम है वो करने के लिए इनको साथ में लेके जाया जाता है। तो इसमें पूरा वर्ल्ड घूमने की भी चांसेस है और ट्रैवल टूरिज्म में भी है, जैसा कि मैंने पहले कहा। इसके अलावा दोस्तों आप फिलॉसफी या सोशियोलॉजी का भी वहाँ पर स्टडी कर सकते हैं और आगे चलकर उसमें भी एक्सेल कर सकते हैं, उसमें पीएचडी भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करूँ तो आप पॉलिटिकल साइंस भी ले सकते हैं और पॉलिटिकल साइंस में भी आगे बढ़ सकते हैं, एक्चुअली पॉलिटिक्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। खैर पॉलिटिक्स ज्वाइन करने के लिए तो किसी भी स्पेसिफिक फील्ड का एजुकेशन होने की ज़रूरत तो है नहीं, आप किसी भी फील्ड से हो आप पॉलिटिक्स तो ज्वाइन कर ही सकते हैं। लेकिन पॉलिटिकल साइंस ये भी एक अलग सब्जेक्ट होता है, तो पॉलिटिकल साइंस करके आप आगे चलकर जो है वो पॉलिटिकल एनालिस्ट भी बन सकते हैं और बड़े-बड़े अखबार इसके लिए बहुत ही तगड़ी सैलरी ऑफर करते हैं, क्योंकि पॉलिटिकल एनालिस्ट का काम ही यही होता है कि अब पॉलिटिक्स में कौन सा ट्विस्ट और टर्न आने वाला है या कौन सी पार्टी अब क्या मूव करने वाली है, ये प्रेडिक्ट करना। और जितना ज़्यादा आपका प्रेडिक्शन अच्छा होगा उतना ही ज़्यादा आपका नाम होगा कि भाई इनके प्रेडिक्शन जो है काफ़ी बढ़िया निकलते आते हैं, ये बिल्कुल सच निकल करके आते हैं। तो अगर ऐसा हो गया तो आपको कई सारे अखबार जो है वो काम दे सकते हैं, या मैं कहूँ कि कई सारे न्यूज़ चैनल्स भी आपको काम दे सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ साथ आर्ट के बाद आप मास कम्युनिकेशन के कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं, जर्नलिज्म के भी कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं और इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया करियर होता है। तो जर्नलिज्म तो आपको पता ही है, आप किसी भी अखबार के अंदर लिख सकते हैं या किसी भी न्यूज़ चैनल के अंदर जा सकते हैं, न्यूज़ एंकर बन सकते हैं। अगर आप मास कम्युनिकेशन कर रखा है आपने तो फिर तो आपको काफ़ी सारे फील्ड्स में दरवाजे खुले हो जाते हैं। आप जर्नलिज्म में भी जा सकते हैं, आप कंटेंट राइटिंग में जा सकते हैं, आप कॉपी राइटिंग में जा सकते हैं, कॉपी एडिटिंग में जा सकते हैं। सोशल मीडिया मार्केटिंग के लिए भी ये जो आपका स्किल है वो काम में आ सकता है, क्योंकि इसमें राइटिंग इन्वॉल्व होता है। इसके अलावा क्रिएटिव राइटिंग में भी आप जा सकते हैं, क्योंकि आपका प्रॉपर राइटिंग का कोर्स कंप्लीट हो चुका है। उसके लिए थोड़ा बहुत आपको हो सकता है कि कोई एक दो और क्रैश कोर्सेज करने पड़े, लेकिन क्योंकि आपने मास कम्युनिकेशन किया है तो राइटिंग का स्किल जो है, जो एक बेसिक राइटिंग एथिक्स वगैरह होते हैं, वो पहले से ही आपको सिखाए जाते हैं। तो थोड़ा बहुत अगर आप आपकी स्किल्स को और ज़्यादा निखारेंगे तो आप क्रिएटिव राइटिंग भी ज़रूर कर सकते हैं, आप किसी एड फॉर्म में भी जा सकते हैं।
उनके लिए भी क्रिएटिव राइटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा साइकोलॉजी एक बहुत बड़ा फील्ड है Arts के बाद, तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। आपको Arts जब आप ग्रेजुएट करते हैं तो आपका साइकोलॉजी मेजर सब्जेक्ट होना चाहिए। बाद में आप एमए इन साइकोलॉजी करेंगे और फिर आप प्रॉपर खुद की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, काउंसलिंग कर सकते हैं लोगों की, और इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया करियर बन सकता है क्योंकि साइकोलॉजिस्ट की आजकल बहुत ज़्यादा डिमांड है। काफ़ी ज़्यादा लोगों को मेंटल प्रॉब्लम्स होते हैं तो उसको सुलझाने के लिए लोग साइकोलॉजिस्ट के पास ज़रूर जाते हैं, काउंसलिंग ज़रूर लेते हैं। और अगर बड़े-बड़े प्रॉब्लम्स भी अगर ये लोग सॉल्व नहीं करना चाहते हैं तो भी करियर काउंसलिंग आप उसके अंदर कर सकते हैं। साथ ही साथ साइकोलॉजिकल कुछ टेस्ट होते हैं, उनके आधार पर आप कोई अगर बच्चा अभी-अभी स्कूल से बाहर निकला है, टेंथ हुई है, तो आप उसका टेस्ट करके ये भी बता सकते हैं कि इस बच्चे का इंक्लाइनेशन किस ओर है, इसकी लाइकिंग किस ओर है, उसके हिसाब से इसको कौन सा कोर्स करना चाहिए जिसकी वजह से वो आगे चलकर काफ़ी ज़्यादा एक्सेल कर सकता है। तो ऐसे तरीके के जो टेस्ट और काउंसलेशन है उसको तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर डिमांड है, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि उनके बच्चों को कहाँ पर भेजा जाए। बच्चे खुद भी कंफ्यूज हैं कि भाई हम कौन से फील्ड में जाना चाहते हैं ये हमें ही नहीं पता है। तो ऐसे में अगर कोई आदमी उनको दिशा दे सकता है, उनको राह बता सकता है, तो ऑब्वियसली उनकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड ज़रूर होगी। तो दोस्तों ये सारे ऑप्शंस जो हैं वो आपके लिए ज़रूर खुले रहते हैं। इसके अलावा भी ऑप्शंस हैं जिनके अंदर अ, किसी भी स्ट्रीम का ऐसा कुछ कंपल्शन नहीं है, जैसे कि आप स्पोर्ट्स में भी जा सकते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप स्पोर्ट्स में भी जा सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और तो और अगर आप आगे चलकर ड्रामेटिक्स में भी जाते हैं और आपका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है तो आप अलग-अलग जो बड़ी-बड़ी स्थापनाएं हैं उनके अंदर भी काम कर सकते हैं, क्योंकि उनकी ऐसी कल्चरल टीम भी अलग से होती है। तो मान लीजिए एसबीआई है या कोई और बड़ी स्थापना है, तो उनके अंदर जो है वो ऐसे कल्चरल लोगों के लिए अलग से कोटा रखा जाता है, उनको बाकायदा काम दिया जाता है, उनको नौकरी पर ही रखा जाता है, लेकिन एसबीआई की तरफ से या जो भी कोई स्थापना है उनकी तरफ से आप पार्टिसिपेट करते हैं। ऐसे अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स भी होते हैं। अब रेलवे के अंदर भी स्पोर्ट्स कोटा होता है, ये तो आपको पता ही होगा कि जो स्पोर्ट्समैन होते हैं उनको रेलवे के अंदर भी नौकरियां दी जाती है और रेलवे के भी खुद के स्पोर्ट्स टूर्नामेंट होते हैं, उनके अंदर ये लोग पार्टिसिपेट करते हैं, रेलवे की तरफ से खेलते हैं। तो इस तरीके से भी आप सरकारी नौकरी में जा सकते हैं, भले ही आपका Arts graduation हुआ है लेकिन आप आपकी आर्ट में काफ़ी बढ़िया है या आप स्पोर्ट्स में हैं तो भी आप यहाँ पर जा सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे career options जो हैं वो आपको आर्ट के बाद ज़रूर ओपन रहते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।